Hey guys, Assalamu alaikum. Welcome back to BeautyBeastPie. How are you doing? So guys, इस वीडियो में मैं recently true crime drama series Dahmer Monster the Jeffrey Dahmer Story को एक्सप्लेन करूंगी। इस सीरीज के डायरेक्टर हैं रायन मर्फी। रायन ने अमेरिकन हॉरर स्टोरीज को भी डायरेक्ट किया है। I think जैसे इस सीरीज की स्टोरी है, रायन बेस्ट चॉइस है इस सीरीज को डायरेक्ट करने के लिए। इस सीरीज के मेन लीड रोल हैं Evan Peters. Dahmer Monster the Jeffrey Dahmer Story Netflix पर रिसेंटली True Crime Series है और इसमें जिस serial killer का जिक्र है वो अमेरिकन हिस्ट्री का सबसे खतरनाक serial killer था। Jeffrey Dahmer को आज तक लोग Milwaukee Cannibal या फिर Monster के नाम से जानते हैं। इस सीरीज के हवाले से एक और बात सोच में डाल देती है कि इस सीरीज में पूरी स्टोरी Jeffrey Dahmer पर है, लेकिन एक serial killer की हतमी स्टोरी को बताया नहीं गया कि आखिर जेफरी ने ऐसा क्यों किया था। ये सीरीज कामयाब तो हो गई है, लेकिन ये बात इस सीरीज पर एक सवालिया निशान है। और गाइस, इस वीडियो में मेजर स्पॉयलर्स हैं। IMDb पर dahmer को मिले हैं 8.2 स्टार्स आउट ऑफ 10। dahmer को गूगल यूजर्स ने 94% लाइक किया है। गाइस, अगर आपने BeautyBeastPie को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो आने की अपडेट आपको मिल जाए। Okay guys, let's get to the series. ये सीरीज शुरू होती है 1991 Wisconsin Milwaukee पर। जेफरी उर्फ जेफ dahmer. जेफ एक लो रेंट अपार्टमेंट में रह रहा था और वो ज़्यादा किसी से बात नहीं करता था। जेफ को शराब की लत थी और वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता था। जेफ के कोई दोस्त भी नहीं थे, बस वो अपने घर के पास वाले नाइट क्लब में बार में चला जाता था और कम से कम उसके बाद अपनी नेबर Glenda Cleveland से होती थी। ग्लेंडा की जेफ से बस यही शिकायत थी कि जेफ के अपार्टमेंट से बहुत ही गंदी स्मेल आती थी, लेकिन जेफ के हमेशा की तरह बहाने ही होते थे कि आगे से गंदी स्मेल नहीं आएगी ग्लेंडा को। खैर, एक रात जेफ जाता है अपने घर के पास वाले नाइट क्लब में। इस क्लब में ऑलमोस्ट गे कम्युनिटी आती थी और जेफ वहाँ किसी एक गे से फ्लर्ट करता था ताकि कोई इम्प्रेस होकर उस पर भरोसा कर ले। उसी रात भी यही हुआ। जेफ एक यंग मैन ट्रेसी एडवर्ड्स को फंसाने में कामयाब हो जाता है। जेफ ट्रेसी को अपने फ्लैट में इनवाइट करता है और जेफ ट्रेसी को कहता है कि जेफ को ट्रेसी के न्यूड्स क्लिक करने हैं और वो ट्रेसी को उसके बदले हंड्रेड डॉलर्स देने वाला था। ट्रेसी जैसे ही जेफ के फ्लैट में आता है, उसे इतनी गंदी स्मेल आ रही थी जैसे किसी जानवर का गोश्त सड़ गया हो, और विंडोज बिल्कुल बंद थी जिसमें लॉक लगा हुआ था और टेबल पर एक ड्रिल मशीन थी और बेडरूम के कोने पर एक बैरल पड़ा हुआ था। उसमें से इतनी गंदी स्मेल आ रही थी, इससे ये अंदाजा हो रहा था कि उसमें कोई तो बुरी चीज पड़ी है। जब भी ट्रेसी फ्लैट से जाने का बोलता तो जेफ उसे एक नाइफ से डरा रहा था और जेफ ट्रेसी को उसकी फेवरेट हॉरर मूवी देखने का बोल रहा था। अब ट्रेसी के पास और कोई ऑप्शन नहीं था जेफ को सिड्यूस करने के अलावा, और वो इस तरह जेफ को मारता है और फ्लैट से भागने में कामयाब हो जाता है। अब ट्रेसी तकरीबन पूरा न्यूड ही था और वो नाइट स्ट्रीट पर मदद के लिए भाग रहा था कि अचानक एक पुलिस कार ट्रेसी के आगे रुकती है। अब ट्रेसी उन्हें सारा मामला बताता है और उन्हें जेफ के फ्लैट में लेकर जाता है। पहले तो जेफ पुलिस मैन को कन्विंस कर लेता है कि ट्रेसी और वो पार्टी कर रहे थे, लेकिन पुलिस को कुछ फिशी लगता है, इसीलिए वो बेडरूम में चेक करते हैं। पुलिस को मर्दों की पॉर्नोग्राफिक फोटोज मिलती हैं और अलग-अलग डेड बॉडीज के पार्ट्स की फोटोज भी थी उसमें। अब पुलिस को शक हो रहा था जेफ पर और वो जेफ को अरेस्ट कर लेते हैं। ग्लेंडा पुलिस को डांट रही थी कि उसने पुलिस को बहुत बार कंप्लेन की थी जेफ के बारे में, लेकिन पुलिस उसकी बात को नज़रअंदाज कर रही थी। जेफ अरेस्ट हो चुका था और पुलिस अब जेफ के फ्लैट में इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। जेफ के फ्लैट में से बहुत सारे मरे हुए लोगों के सर मिले थे और उन बॉडी के पार्ट्स थे, यहाँ तक कि जेफ ने बैरल के अंदर स्ट्रॉन्ग एसिड डाला हुआ था ताकि डेड बॉडीज के पार्ट्स गल जाएं। इस सीरीज के और आगे बढ़ने पर पता चलता है कि जेफ ने विक्टिम्स के कुछ पार्ट्स खा भी लिए थे, जैसे हार्ट, लंग्स एसेट्रा। तभी जेफ को Milwaukee Cannibal कहा जाता है। जेफ ने इन सारे क्राइम्स को एक्सेप्ट किया और पुलिस को अपनी पूरी स्टोरी बता दी बिना किसी जोर जबरदस्ती के। लेकिन यहाँ शॉकिंग बात ये थी कि ग्लेंडा ने क्लेम किया था कि उसने पुलिस को जेफरी की हरकतों के बारे में भी बताया था बार बार, लेकिन पुलिस ने जेफ को पकड़ा नहीं क्योंकि जेफ वाइट मैन था और उसके ऑलमोस्ट विक्टिम्स ब्लैक थे। सीरीज शिफ्ट होती है 1960 में, जब जेफ 10 साल का था। उसकी लाइफ बहुत ही अकेलेपन में थी। जेफ के पेरेंट्स के अपने झगड़े थे, इसीलिए वो जेफ को निगलेक्ट कर देते थे, स्पेशली जेफ की मदर जॉइस, जिसे जेफ के पैदा होने के साथ ही मेंटल इश्यूज होने लग गए थे और वो जेफ को इन सब का जिम्मेदार मानती थी और वो पिल्स एडिक्ट हो गई थी। जेफ के फादर लायनल Dahmer जॉयस की इन हरकतों की वजह से घर से कई कई वीक्स दूर रहते थे और जॉयस और उसका न्यू बॉर्न बेबी और जेफ घर में अकेले होते थे। एक दिन जॉयस ने पिल का ओवरडोज लेकर खुद को मारने की कोशिश की और ये हरकत जेफ के फादर के लिए बहुत दर्दनाक थी। जॉयस की ये हरकत सिर्फ जेफ के फादर का अटेंशन गेन करने के लिए थी, लेकिन इससे जेफ पर बहुत बुरा असर पड़ रहा था और वो सबसे ज्यादा सफर कर रहा था। जेफ के स्कूलिंग पीरियड में जेफ सफर कर रहा था क्योंकि जेफ बहुत कोशिश करता था दोस्त बनाने की, लेकिन कोई जेफ को पसंद ही नहीं करता था। जेफ एक्सट्रीम इंट्रोवर्ट था और उसे हमेशा यही डर रहता था कि कोई उसे छोड़ के ना चला जाए। जेफ को बहुत छोटी एज में सर्जरी में इंटरेस्ट पैदा हो गया था और ये बात उसके फादर को मालूम चल गई थी, इसीलिए लाइनल और जेफ रोड किल एनिमल्स की सर्जरी करते थे।
लेकिन ये छोटा बच्चा सर्जरी में इंटरेस्ट नहीं ले रहा था, बल्कि उसे एंजॉय कर रहा था और वो इन ऑर्गन्स को अपने पास रख लेता था। खैर, हाई स्कूल में जेफ की लाइफ और टफ हो गई थी, उसके फ्रेंड्स नहीं थे। अब जेफ ने अपनी लाइफ में गिव अप कर दिया था और उसकी ग्रेड्स भी गिर गए थे और अब फाइनली उसके पेरेंट्स की डिवोर्स हो गई थी और जेफ की इन हालत की वजह से कोई भी उसका दोस्त नहीं बनना चाहता था। इसी वजह से जेफ ने ड्रिंक करना भी शुरू कर दिया था और आहिस्ता आहिस्ता उसे अल्कोहल की लत पड़ गई थी। जेफ के पेरेंट्स के डिवोर्स के बाद जॉयस को अपने बच्चों की कस्टडी मिली थी, लेकिन उसने जेफ को घर में अकेला छोड़ दिया था और वो अपने छोटे बेटे के साथ कहीं दूसरी सिटी चली गई थी। अब यहाँ लायनल को पता नहीं था कि जेफ घर में अकेला है और उसे लगा था कि जॉयस दोनों बच्चों को अपने साथ लेके गई होगी। जेफ पूरे तीन महीनों तक घर में अकेला रहा और इन तीन महीनों में उसने अपना पहला क्राइम कर दिया था। एक वक्त पर जेफ को रियलाइज हो गया था कि वो एक होमोसेक्सुअल है और वो दूसरे मर्दों को ये एहसास दिलाता था, लेकिन वो हमेशा नाकाम रहता था। दूसरी तरफ जेफ को एनिमल्स को कट करना बहुत पसंद था। जैसे वो फिश के ऑर्गन्स को टच करता था तो उसे ऐसा महसूस होता था कि वो किसी मर्द को टच कर रहा है। ये चीज़ें जेफ को अलग ही तरह का प्लेजर देती थी। अब इसके रहते हुए जेफ अपने घर जा रहा होता है। रास्ते में उसे एक हैंडसम सा लड़का मिलता है, स्टीवन हिक्स। स्टीवन जेफ को कहता है कि जेफ स्टीवन को एक म्यूजिक फेस्टिवल तक लिफ्ट दे दे। जेफ स्टीवन को अपने घर ले जाता है ये बहाना करके कि फेस्टिवल में अभी बहुत टाइम है, और जेफ स्टीवन को सीड्यूस करने की कोशिश करता है, जिस पर स्टीवन गुस्सा होकर जेफ के घर से जा रहा होता है, लेकिन जेफ उसे रोकने के लिए स्टीवन के सर पर डंबल मार देता है, जिससे स्टीवन वहीं मर जाता है। अब जेफ को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो स्टीवन की बॉडी को कहाँ हाइड करे, इसीलिए वो स्टीवन की बॉडी के पीसेस कर देता है और उनको टॉयलेट में फ्लैश कर देता है और बोन्स को जलाकर उनकी राख को अपने घर के बैकयार्ड में दफन कर देता है। अब लायनल को पता चलता है कि उसका बेटा तीन महीने अकेला रहा है। अब लायनल जेफ को Ohio यूनिवर्सिटी में एडमिशन दिला देता है, लेकिन जेफ वहां भी नहीं टिक पाता क्योंकि उसे अल्कोहल प्रॉब्लम थी और इसी वजह से जेफ के ग्रेड्स भी बहुत गिर रहे थे और मैनेजमेंट उसे यूनिवर्सिटी से निकाल देती है। अब लायनल परेशान होकर उसे आर्मी ज्वाइन करवा देता है। कुछ टाइम तक जेफ अपनी ड्यूटी सही से निभा रहा था, लेकिन फिर उसे अल्कोहल प्रॉब्लम शुरू हो गई थी। इसी वजह से जेफ को आर्मी से भी बाहर कर दिया जाता है। अब लायनल जेफ के एक्सपेंस नहीं उठा सकता था, इसीलिए वो जेफ को उसकी दादी के घर छोड़ देता है Wisconsin में, जहां जेफ उनके साथ रहेगा और वो जॉब करके अपने एक्सपेंस निकालेगा। लेकिन कुछ ही सालों में जेफ को लीगल प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। जैसे वो वक्त भी आता है 1987 में जेफ एक सोशल प्लेस में जाता है जहां सिर्फ गे ही पाए जाते थे।
अब जेफ वहाँ होमोसेक्सुअल मैंस को ड्रग का ओवरडोज देता था ताकि वो बेहोश हो जाएं और जेफ उनके साथ जो भी करना चाहे कर ले। लेकिन उस प्लेस के ओनर को जेफ की हरकतों का पता चल गया था, इसीलिए वो जेफ को वहां से बेइज्जत करके निकाल देता है। अब जेफ अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा था, इसीलिए वो एक यंग मैन स्टीवन टोमी को अपने साथ एक फाइव स्टार होटल में लेकर जाता है, लेकिन वहां जेफ स्टीवन का मर्डर कर देता है। अब ये वो पहला वक्त था जब जेफ ने अपने विक्टिम्स की बॉडी को गलाना शुरू कर दिया था होममेड एसिड से, जिससे विक्टिम्स का फ्लैश डिसॉल्व हो जाता है। अब 1988 में dahmer ने अपनी न्यू अपार्टमेंट में बहुत सारे मर्डर्स किए। तीन साल के अंदर उसने पंद्रह लोगों का कत्ल किया और उनकी लाशों के टुकड़े किए इस छोटे से अपार्टमेंट में। इन सब के बीच में वो इन विक्टिम्स के ऑर्गन्स को कुक भी कर लेता था और उन्हें खा लेता था और ये सिलसिला चलता ही रहता था। अब बात यहाँ ये थी, जेफ के ज़्यादातर विक्टिम्स ब्लैक थे या तो लोअर स्टेटस के। जेफ के स्टेटमेंट्स के मुताबिक जेफ को ब्लैक पीपल से कोई इशू नहीं था। एक्चुअली ब्लैक पीपल जेफ पर जल्दी भरोसा कर लेते थे, इसीलिए वो उनका शिकार बन जाते थे। लेकिन ये बात पता करना मुश्किल थी, बल्कि नामुमकिन ही थी कि जेफ ब्लैक पीपल को क्यों शिकार करता था। अगर सारी बातों को मद्देनजर रखा जाए तो जेफ एक मॉन्स्टर था। जेफ का बचपन अकेलेपन और उदासी में रहा था और फिर टीन एज में जेफ के पेरेंट्स की डिवोर्स और फिर उसका कोई फ्रेंड भी नहीं था, इसी वजह से उसे अल्कोहल की लत लग गई। जेफ के फादर ने बचपन में जेफ को सर्जरी इसीलिए सिखाई थी क्योंकि उन्हें लगता था कि जेफ को इंटरेस्ट है सर्जरी में, लेकिन जेफ इन हरकतों को एंजॉय करने लगा। जेफ को यंग होने के साथ पता चला कि वो होमोसेक्सुअल है। अब इस बात को तो ना जेफ के फादर एक्सेप्ट करना चाहते थे और ना ही उसकी दादी, इसीलिए जेफ ने अपनी जिंदगी अपनी तरह गुजारने का सोचा। जब जेफ अरेस्ट हुआ उसे कोई डर नहीं था क्योंकि उसे पता था कि उसने क्या किया है, उसके लिए उसे मौत ही नसीब होगी। अब वो वक्त आ गया था जब जेफ दुआ मांग रहा था मौत की। जेफ हमेशा से ही प्यार से महरूम था, वो बस इस बात से डरता था कि कोई इसे छोड़कर ना चला जाए, इसीलिए इस डर के मारे वो उनका कत्ल करता था और उनके सर को अपने पास स्टोर करता था। खैर ये वो वक्त था जहां Milwaukee में ब्लैक लाइव्स मैटर नहीं करती थी, वाइट पीपल ब्लैक पीपल पर जुल्म करते थे। अब इस इश्यू को साबित करने के लिए ये बात काफ़ी है। 1991 में जब ग्लेंडा ने पुलिस को जेफ की हरकतों के बारे में इन्फॉर्म किया था, उन्होंने ग्लेंडा की बातों को कभी सीरियस ही नहीं लिया। जब जेफ अरेस्ट हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। Okay guys, let's get to it the ending. Jeff के फादर ने जेफ के लिए एक डिफेंस लॉयर किया था जिससे जेफ को साइको डिक्लेयर करके आज़ादी मिल सकती थी, लेकिन जेफ खुद को मेंटली इल नहीं मान सकता था, इसीलिए वो अपना सारा गुनाह मान लेता है। और जेफ को विक्टिम्स की फैमिली का दुख पता था, इसीलिए जेफ को 16 साल की उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है।
अब जेफ जेल में अपनी दिल की करता था। जेफ इतना फेमस हो गया था कि पब्लिक उसे लेटर भेजती थी, इवन उसके ऑटोग्राफ लेने के लिए पैसे भी देती थी। जेफ को रियलाइज था कि क्या बुरा काम किया है उसने, इसीलिए वो अब रिलीजन सीख रहा था और वो खुद को बदलने की भी कोशिश कर रहा था। लेकिन एक दिन क्रिस्टोफर स्क्रेवर, जो जेफ का जेल मेट था, उसने जेफ को मेटल बार से मार दिया। क्रिस्टोफर ने जेफ के सर पर मल्टीपल टाइम्स मारा था और जेफ का सर आधा डैमेज हो गया था और जेफ मारा गया। एक्चुअली क्रिस्टोफर ब्लैक मैन था और उसे दुख था कि जेफ ने किस तरह मासूम विक्टिम्स को मारकर उनकी लाशों को बेइज्जत किया। खैर, जेफ का अंजाम वही हुआ जो उसने किया था और आज भी लोग मॉन्स्टर Jeffrey Dahmer को नहीं भूले हैं। The end.